आप स्कूल नहीं जापा रहे हैं इसलिए आपको घर पर रहकर ही पढ़ाई करनी हैं तो अब हम सेंटेंस के बारे में समझेंगे कि सेंटेंस कैसे बनता है A group of words that makes a complete sense is called a sentence कुछ शब्दों का ऐसा समूझ जिसका कुछ ना कुछ अर्थ निकले ऐसे शब्दों को हम सेंटेंस कहती हैं सेंटेंस बनाते समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए As the first word of a sentence always begins with a capital letter कोई भी सेंटेंस अगर बनाते हैं तो उसका पहला अक्षर capital letter में लिखा जाता है A sentence ends with a fully stop कोई भी सेंटेंस हो वो उसके last में fully stop लगता है और तभी सेंटेंस complete होता है या फिर किसी भी सेंटेंस के अंत में question mark लगता है यदि किसी सेंटेंस में question पूछा जाता है तो उसमें question mark लगता है और an exclamation mark और यदि किसी सेंटेंस में कोई आश्चरी जनक बात कही गई है तो exclamation mark लगता है अब आप sentence की कुछ examples देख लीजिए नमबर एक, the stars are shining in the sky यानि तारे आकाश में चमक रहे हैं अब ये एक complete sentence है जैसा की आप समझी रहे होंगे एक meaningful complete sentence है जिसका कुछ न कुछ अर्थ निकल रहा है The second example is Books are our best friends किताबे हमारी best friend होती है तो ये भी एक complete sentence है Jupiter is the largest planet in the solar system Jupiter हमारे solar system का सबसे बड़ा planet है तो ये भी एक complete sentence है और आप देख रहे हैं सभी sentence में पहला अक्षर capital letter बना हुआ है और last में fully stop लगा है Next example We should get up early in the morning हम सुभा जल्दी उठना चाहिए ये है भी एक complete sentence है Next There are two rabbits in my garden मेरे गार्डन में यानि बगीचे में दो रैबिट है दो खरगोश है तो ये भी एक complete sentence है और आपने देखा है इसमें first पहला जो अक्षर है वो capital letter है और last में fully stop लगा है अब हम sentence के kinds देखेंगे यानि sentence कितने परकार के होती है नमबर एक assertive और declarative sentence नमबर दो interrogative sentence नमबर तीन imperative sentence नमबर चार exclamatory sentence तो बच्चों आपको sentence के बारे में समझ आ गया होगा कि sentence में हमें किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए अब आपका homework है make complete sentence from these words given below आपको ये कुछ words दिये गए है इनसे आपको एक-एक complete sentence बनाना है और ये जो work आपको समझाया गया है sentence की definition और उसमें हमें क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए sentence बनाते समय ये और इसके examples और इसके kinds ये सभी notebook में लिखने हैं और learn करने है और आपको daily एक page writing करनी है अपनी last year book में से और one page reading daily करना है ओके, thank you